अपने लाइनअप का सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। ऐसा कुछ welcome करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बिल्कुल आप देख के समझ गए होंगे कि भाई यहाँ चेंजेस हो गए हैं। रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, बहुत तगड़ा कॉम्बिनेशन अपने को मिलने वाला है tata punch में। चार स्पीकर का सेटअप मिल जाता है, 19.5 का तो माइलेज अभी दिखा रहा है। कंफर्ट तो बहुत बढ़िया मिलने वाला है tata punch की रियर सीट्स में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata punch का एडवेंचर रिदम वेरियंट। अब ये जो है अपने लाइनअप का सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। अब भाई सिर्फ बोलने के लिए वैल्यू फॉर मनी नहीं है, यहाँ पे बहुत तगड़े फीचर्स अपने को मिल जाते हैं, साथ में काफ़ी तगड़ी मिल जाती है इसकी build quality. Five star safety rating इसे मिली है ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट से, मतलब अपने सेगमेंट में तो भाई ये बिल्कुल रूल करती है। साथ में फीचर्स की बात करें ना तो भाई जितने नीडेड फीचर्स आपको एक कार में चाहिए ना वो सारे के सारे इसमें मिल जाते हैं। तो चलिए सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसके प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखेंगे, तो वन बाय वन अपन सारी डिटेल्स देखते हैं। तो प्राइसिंग से स्टार्ट कर लेते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये सात लाख पच्चीस हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आठ लाख इक्कीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब इसका वॉक अराउंड। सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल देखिए तो भाई माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में आती है अपनी पंच और रोड प्रेजेंस भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिल जाता है। ओवरऑल विड्थ की बात करें तो सत्रह सौ बयालीस एम एम की विड्थ अपने को मिल जाती है। सेंटर में tata का लोगो मिल जाता है। पियानो ब्लैक फिनिश में अपने को ग्रिल मिल जाती है। अब इस साइड अगर देखें तो यार यहाँ पे अपने पायलट लैंप्स मिल जाते हैं, टर्न सिग्नल साइड में दिए हैं और नीचे साइड अपने को रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। लो बीम हाई बीम ये सिंगल यूनिट काम करेगी। नीचे साइड अपने को फॉग लैंप्स नहीं मिलते इस वेरिएंट में और ट्राई एरो का डिजाइन अपने को बम्पर में मिल जाता है। अब लुक्स की अगर बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो भाई यहाँ पे देखिए क्लैडिंग भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल रही है, मतलब एसयूवी वाले जो फीचर्स है ना और जो कैरेक्टरिस्टिक है अपने को पंच में देखने को मिल जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 187 mm का यहाँ पे ज़बरदस्त ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। अब व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को one eighty five seventy R fifteen fifteen inch के व्हील्स मिल जाते हैं। अब रिम्स अपने को मिल रहे हैं स्टील वाले, लेकिन ऊपर से जो व्हील कवर्स है ना भाई पियानो ब्लैक में मिल जाते हैं, तो काफ़ी बढ़िया इसके लुक्स अपने को मिलते हैं। अब फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक, तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। ORVM की अगर बात करें तो बॉडी कलर्ड ही मिलते हैं, टर्न सिग्नल्स यहाँ इंटीग्रेट किए हैं और ये जो ORVM है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। अब बी पिलर की बात करें तो पूरा ब्लैकड आउट किया हुआ है और ग्लास एरिया भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाता है। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर फोर मीटर है अपनी tata punch. ओवरऑल लेंथ की बात करें तो अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ अपने को मिल जाती है। विड्थ मैंने बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का यहाँ पे व्हील बेस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया स्पेस अपने को अंदर भी मिलता है और वो भी अपन जाके चेक करने वाले हैं। ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता ही दिया। तो साइड प्रोफाइल से सारी चीज़ें कंप्लीट होती है नहीं, यहाँ पे अपना जो फ्यूल फिलर कैप है वो भी अपने को मिल जाता है।
फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 37 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो यार 20 से 21 के एम पी एल का माइलेज क्लेम करती है कंपनी बी एस 6.2 के अपग्रेड्स के बाद में। तो ज़बरदस्त माइलेज भी यहाँ अपने को मिलने वाला है इतनी तगड़ी बिल्ड क्वालिटी के साथ में। तो भाई बहुत तगड़ा कॉम्बिनेशन अपने को मिलने वाला है tata punch में। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन आते हैं तो ऊपर अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। डिफॉगर वाइपर यहाँ पे कुछ भी नहीं मिल रहा है अपने को इस वेरिएंट में। नीचे साइड tata का लोगो, रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है, भाई काम का फीचर है। नीचे punch की बोल्ड बैजिंग मिल जाती है और उसके नीचे अपने को दो रिफ्लेक्टर्स और नीचे रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाता है और दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी यहाँ दिख रहे हैं अपने को। अब टेल लैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो देखिए यहाँ पे पूरा हेलोजन सेटअप अपने को मिल जाता है। टर्न सिग्नल्स, ब्रेक लैम्प्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प मैंने आपको जैसे बताया कि अपने को नीचे साइड मिल जाता है। ऊपर वाले वेरिएंट्स में यहाँ पे उसे इंटीग्रेट कर देते हैं और साथ में एलईडी सेटअप भी अपने को मिल जाता है ये ट्राई एरो के अंदर। अब रियर प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब बूट स्पेस की बात करें तो एक रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ मिल जाता है, इसको अपन जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए रिक्वेस्ट सेंसर और दो लाइट मिल जाती है। पार्सल ट्रे का भी ऑप्शन मिल जाता है अपने को इस वेरिएंट में, इसीलिए भाई मैं बोल रहा हूँ फीचर्स बहुत बढ़िया है। आप देखिए वन बाय वन काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको। अब बूट स्पेस की बात करें तो अपने को यार वो भी बहुत तगड़ा मिल जाता है। तीन सौ छियासठ लीटर का यहाँ पे बूट स्पेस मिल रहा है अपने सेगमेंट के अकॉर्डिंग, तो भाई बहुत तगड़ा बूट स्पेस है ये। अब डीप भी है और काफ़ी स्पेस मिल जाता है। बूट लाइट भी यहाँ पे दिख रही है, एक हुक इधर दिख रहा है और एक हुक इधर, मतलब ये जो है वन के जी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में स्पेस देखिए काफ़ी बढ़िया मिल रहा है। साथ में इसके अंदर देखें तो स्पेयर व्हील अपने को 15 इंच का नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। तो यार पांचों के पांचों टायर अपने एक ही प्रोफाइल के मिल रहे हैं। ऊपर साइड अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और इसको यहाँ से कर देते हैं बंद। तो ये हो गया रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। तो मुझे लगता है अब एक्सटीरियर की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है। अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो उसके लिए चाहिए अपने को चाबी। तो देखिए ऐसे कुछ चाबी यहाँ पे अपने को मिल जाती है। अब फंक्शंस की अगर बात करें तो लॉक, अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प, ये तीन फंक्शन मिल जाते हैं। पीछे tata का लोगो, एक फ्लिप की मिलती है और एक नॉर्मल की। अब लॉक करने में O R V M fold नहीं होते, ऑटो फोल्ड का फीचर यहाँ अपने को नहीं मिलता है। तो अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो डोर्स को यार ओपन करते ही भाई बहुत ज़बरदस्त वेट है। साथ में ये जो है ना 90 डिग्री में ओपन हो जाते हैं, अल्फा प्लेटफॉर्म में बेस्ड है। अब डोर पैनल की बात करें तो चारों पावर विंडो के बटन अपने को मिल जाते हैं। ओ आर वी एम को एडजस्ट करने के लिए बटन यहाँ पे दिख रहा है। नीचे बॉटल होल्डर और डेडिकेटेड अम्ब्रेला होल्डर भी यहाँ मिल जाता है। स्पीकर्स की बात करें तो स्पीकर्स अपने को चारों डोर्स में मिल जाते हैं, चार स्पीकर का सेटअप मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो यहाँ पे देखिए हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता है। फैब्रिक अपोल्स्ट्री मिलती है यहाँ पे, ऊपर से सीट कवर्स इंस्टॉल है। अब हेडरेस्ट अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं।
तो ये अपन आ गए अभी इंटीरियर में। यार इंटीरियर में भी कुछ चेंजेस है तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले टीटी को अपन बंद कर देते हैं, स्टीयरिंग व्हील से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले यार सीट को पीछे कर लेते हैं जिससे सारा व्यू एकदम क्लियर हो जाएगा। तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स हैं वो देखिए, तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब यार सबसे पहले जो नए भाई लोग जुड़े हैं, पहले सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो भाई, बिल्कुल फ्री है आपके लिए। आप बिल्कुल सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं करते तो दबा दो बिल्कुल सब्सक्राइब बटन। तो स्टार्ट करते हैं स्टीयरिंग व्हील से। तो डी कट शेप में स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, सेंटर में tata का लोगो मिल जाता है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ दिख रहे हैं, लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम और टेलीफोनिक के कंट्रोल्स, और यहाँ पे अपने को जो एडजस्टमेंट मिलता है वो सिर्फ टिल्ट मिलता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन नहीं मिलता। इस साइड अपने को वाइपर के कंट्रोल्स है लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में अपने को हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। अब क्लस्टर की अगर बात करें तो भाई वहाँ पे अपने को चेंजेस मिल जाते हैं। अब वो क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चाबी अपन लगा देते हैं, तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बिल्कुल आप देख के समझ गए होंगे कि भाई यहाँ चेंजेस हो गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं तो लेफ्ट साइड में अपने को टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और ऊपर टेम्परेचर गेज मिल जाता है। ये डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, इससे पहले डिजिटल प्लस एनालॉग अपने को मिलता था, याद होगा आपको। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या मिल जाता है एमआईडी में, क्लॉक है, डोर्स कौन से ओपन है प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है, सेंटर में स्पीड दिखाएगा, ओडोमीटर, इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी और यहाँ पर रेंज दिखा रहा है। अब इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो टेम्परेचर, एवरेज, तो भाई देखिए 19.5 का तो माइलेज अभी दिखा रहा है, और यार आप समझ सकते हैं इससे ज़्यादा का भी माइलेज अपन इससे निकाल सकते हैं। तो ट्रिप ए ट्रिप बी, तो इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें, अब वैल्यू फॉर मनी वाले जो वर्ड्स हैं भाई, इसीलिए मैं बोल रहा था, देखिए काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फीचर्स आपको दिख रहे होंगे। सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, वो भी हरमन पावर्ड, चार स्पीकर्स के साथ में जो क्वालिटी आती है ना भाई साउंड की, बहुत तगड़ी मिल जाती है। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले कनेक्टिविटी यहाँ मिल जाती है। नीचे एसी वेंट्स मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन मिल जाता है, डुअल टोन में अपने को डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। नीचे साइड मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। उसके नीचे अपने को 12 वोल्ट का पावर सॉकेट यहाँ पे दिख रहा है और साइड में यूएसबी कनेक्टिविटी मिल जाती है एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले के लिए। यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है, फ़ोन वगैरह अपन रख सकते हैं। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स यहाँ अपने को मिल जाता है। एएमटी का भी ऑप्शन अपने को मिल जाएगा। रिवर्स पार्किंग कैमरे की क्वालिटी की अगर बात करें तो देखिए ऐसी कुछ क्वालिटी मिल जाती है, और ये जो है बिल्कुल डायनामिक गाइडलाइन के साथ में भी आता है। और पीछे साइड अपन आते हैं तो हैंड ब्रेक, यहाँ पे कप होल्डर मिल जाता है। और ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो देखिए काफ़ी बढ़िया यहाँ पे स्पेस मिल रहा है और टैबलेट होल्डर भी अपने को मिल जाता है। अब ऊपर साइड अगर देखिए तो यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। कैबिन लाइट मिल जाती है, माइक, अब ये हेलोजन है, और लेफ्ट साइड में अगर देखें तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो फीचर्स काफ़ी बढ़िया यहाँ मिल रहे हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो फ्रंट में अपने को दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, A B S E B D यहाँ पे मिल जाता है, साथ में तगड़ा स्ट्रक्चर मिल जाता है फाइव स्टार रेटिंग वाला, तो है ना ज़बरदस्त। अब सीट की अगर कंफर्ट की बात करें तो अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया मिल रहा है और साथ में कुशन भी बहुत बढ़िया यहाँ अपने को मिल जाता है। तो चलिए फ्रंट के सारे फीचर्स हो गए, अब चलते हैं इसके रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है और कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो सीट को अपन कर लेते हैं एडजस्ट।
तो ये हो गई एडजस्ट और चलते हैं अब अपन रियर सीट में। और हाँ, राइट साइड में अपने को इको और सिटी मोड का बटन मिल जाता है, आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन, और नीचे साइड तीन पेडल्स मिल जाते हैं और एक डेडिकेटेड डेड पेडल भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो अब चलते हैं अपन रियर सीट में। यहाँ से डोर पैनल ओपन हो जाएगा। डोर पैनल की बात करें तो पावर विंडो का बटन यहाँ मिल जाता है, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो यार काफ़ी बढ़िया विड्थ यहाँ पे दिख रही है। ऊपर अपने जो हेडरेस्ट है वो अपने को फिक्स्ड मिल जाते हैं। तो बैठ के अपन देख लेते हैं स्पेस। तो ये अपन आ गए अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और सीट मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। तो लेग रूम देखिए, तो यार लेग रूम भी मुझे काफ़ी बढ़िया मिल रहा है। और अब अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो यार वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब कंफर्ट तो बहुत बढ़िया मिलने वाला है tata punch की रियर सीट्स में। अब सीट्स की बात करें तो तीन पैसेंजर इजीली बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। नीचे अगर हम्प की बात करें तो एकदम ना के बराबर मिलता है और यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है। तो रियर सीट का कंफर्ट तो यार काफ़ी बढ़िया अपने को मिलने वाला है tata punch में। तो अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो उसको ओपन करने के लिए ये देखिए, इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। तो ये है tata punch का 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन। पावर की बात करें तो यहाँ पे अपने को पिचासी बी एच पी का पावर मिल जाता है, साथ में 115 एन एम का टॉर्क। तो पावर और परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया मिलने वाली। साथ में यार जो रिफाइनमेंट लेवल है ना, पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। A B S E B D की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है। तो ये था अपने पास tata punch का एडवेंचर रिदम वेरिएंट। फीचर्स आपने देखे भाई, बहुत बढ़िया फीचर्स यहाँ ऑफर हो रहे हैं, इसीलिए ये इतना ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होता है। तो चलिए, मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। अब इसकी प्राइसिंग जो है मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये सात लाख पच्चीस हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो आठ लाख इक्कीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने शेयर कर दिए, कॉल करके आप बाकी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी कार प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।